Hello everyone, welcome to SuccessWithRai Academy. 15 मई 2021 के Dainik Jagran के राष्ट्रीय संस्करण को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहली न्यूज़ है कि केंद्र ने सतर्क तो किया लेकिन राज्य सरकारें वक्त पर नहीं कर सकी, अपने आप को रेडी नहीं कर सकी। तो ये अब आरोप प्रत्यारोप लगाए जा रहे हैं। केंद्र सरकार अब ये बोल रहा है कि राज्यों की तरफ से कमी हुई है, राज्य ये बोल रहे थे कि केंद्र सरकार ने उन्हें आगाह नहीं किया था। तो ये कई बातें जो अभी कई दिनों से मीडिया में भी चल रही थी और प्रिंट मीडिया में भी आप देख रहे थे, इन सबको लेकर प्रकाश जावड़ेकर जी ने एक मीटिंग करी और उसमें ये बताया कि सत्रह सत्रह बार यानी कि 28 फरवरी, 7 फरवरी से लेकर 28 फरवरी, हालांकि जनवरी से ही आगाह किया जा रहा था, लेकिन 7 से 28 फरवरी तक 17 बार राज्यों को कहा गया कि स्थिति गंभीर होने वाली है, आप प्रिपेयर रहिए, अपने आप को तैयार रखिए स्थिति के लिए। लेकिन मार्च आते आते उसको गंभीरता से नहीं लिया गया और मार्च में आपने जो हालात देखे, केरल, तमिलनाडु और पंजाब राज्यों में सबसे ज़्यादा स्थिति खराब हो गई। कोरोना की दूसरी लहर से में एक तरफ जहां देश की राजधानी खूब राजनीति खूब गरमाई हुई है, वहीं बहस तेज चल रही थी कि कोरोना के तेज प्रकोप के लिए क्या चुनाव और कुंभ जिम्मेदार थे, क्या भविष्य की सोच और प्रबंधन में पहले पहल कर चुके और अब हाँफ रहे राज्यों को केंद्र की ओर से समय रहते आगाह किया गया था। आंकड़े बताते हैं कि राज्यों को जनवरी से ही सतर्क किया जा रहा था, फरवरी तक बार बार आगाह किया गया और मार्च आते आते केरल, महाराष्ट्र, पंजाब, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, गुजरात, दिल्ली जैसे राज्यों को बता दिया गया था कि उनके कौन कौन से जिलों में टेस्टिंग धीमी हो रही है। बहरहाल अब यह त्रासदी रुकी नहीं, अब कुछ भी हो, किस जिसने भी इसमें गलती की हो, लेकिन खामियाजा देश की जनता को भुगतना पड़ रहा है और जिस तरीके से स्वास्थ्य ढांचा है वो पूरी तरीके से चरमराता दिख रहा है। गुरुवार को जो भाजपा की आईटी सेल के प्रमुख हैं अमित मालवीय, इन्होंने ट्वीट करके बताया कि सितंबर 2020 से अप्रैल 2021 तक प्रधानमंत्री ने मुख्यमंत्रियों के साथ छह बैठक की थी और इसमें सतर्क किया था। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अधिकारियों की माने तो जनवरी से मार्च तक ही कम से कम दो दर्जन बार राज्यों को इसमें आगाह किया गया था, लेकिन किसी ने गंभीरता से नहीं लिया। स्वास्थ्य मंत्रालय के एक अधिकारी नए साल में 7 जनवरी को केंद्र की ओर से संवाद की शुरुआत मानते हैं। वो कहते हैं कि पूरा देश जब थोड़ा निश्चिंत हो रहा था, उस वक्त भी केरल में कोरोना उछाल की ओर था और 7 जनवरी 2021 को केंद्र सरकार ने वहां उच्च स्तरीय टीम भेजने का फैसला लिया था। तब वहां रोजाना लगभग 5000 केस आ रहे थे और लगभग एक महीने तक केरल देश में नंबर वन राज्य बना रहा। उसके बाद भी अगले डेढ़ दो महीने तक केरल और महाराष्ट्र से ही देश के 70 से बहत्तर फीसदी मामले आते रहे। इसकी इस इसी बीच केरल में चुनाव भी संपन्न हुए हैं।
तो इसमें जो सबसे मेन बात ये निकल के आ रही है कि चुनाव आयोग और ये जो यानी जो चुनाव हुए हैं और जो कुंभ हुआ है, इसको सबसे मेन जिम्मेदार ठहराया जा रहा है। नेक्स्ट न्यूज़ है कि पेम्पा सेरिंग बने निर्वासित तिब्बत सरकार के नए प्रधानमंत्री। अंततः अनुभवी सांसद और अर्थशास्त्र के जानकार पेम्पा सोरिंग निर्वासित तिब्बती सरकार के नए प्रधानमंत्री चुन लिए गए हैं। निर्वासित तिब्बत सरकार के चुनाव आयोग ने उन्हें शुक्रवार को विजय घोषित किया है। चुनाव परिणाम की घोषणा निर्वासित तिब्बत सरकार के मुख्य चुनाव आयुक्त वांगडू सेरिंग ने आभासीय माध्यम से की है। केंद्रीय तिब्बत प्रशासन यानी सी टी ए के अध्यक्ष और सिक्योंग यानी प्रधानमंत्री पद के लिए पेम्पा सेरिंग व केलसोंग दोरजे ऑक्संग के बीच मुख्य मुकाबला था। इसमें पेम्पा सोरिंग विजयी रहे। दो चरणों में हुए मतदान के अनुसार पेम्पा सोरिंग को चौंतीस हजार तीन सौ चौबीस मत मिले, जबकि केलसंग दोरजे को अट्ठाईस हजार नौ सौ सात मत मिले। मुख्य निर्वाचन आयुक्त वांगडू सोरिंग ने निर्वासित तिब्बत संसद के 45 सदस्यों का परिणाम भी ऑनलाइन ही घोषित किया है। नेक्स्ट न्यूज़ है कि ग्रामीण क्षेत्र में पंचायती राज संस्थानों की भागीदारी अहम। शुक्रवार को किसानों व ग्रामीण भारत को संबोधित करने के दौरान नाराजगी भरे लहजे में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि इस महामारी में जमाखोरी व कालाबाजारी के निहित स्वार्थ में कुछ लोग लगे हुए हैं, ऐसा ऐसा लोगों पर कठोर कार्रवाई की जानी चाहिए। हमने सभी राज्यों से कहा है कि ऐसे लोगों से सख्ती से निपटें। ग्रामीण क्षेत्रों में बढ़ते कोरोना संक्रमण के प्रति आगाह करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने इसके प्रति सभी किसानों और ग्रामीणों को सतर्क रहने को कहा है। यह संक्रमण गांवों में पहुंच रहा है, इससे निपटने का प्रयास हो रहा है। इसमें सरकारी विभागों की तरह पंचायती राज की सभी संस्थानों की भागीदारी की बहुत ज़रूरत है। गांव के लोगों से उन्होंने कहा कि आपने कभी निराशा नहीं निराश नहीं किया है। कोरोना वायरस से लड़ाई में गांव और किसानों का बड़ा योगदान है। दुनिया भर में बढ़ गए नए मरीज। विश्व में कोरोना महामारी का कहर थमता नहीं दिख रहा है। दुनिया भर में 24 घंटे में साढ़े सात लाख से ज़्यादा नए केस मिले हैं। इस दौरान 13,750 पीड़ितों की मौत भी हुई है। भारत और ब्राजील जैसे देशों में महामारी की दूसरी लहर गहराने से विश्व में नए मामलों और मरने वालों की संख्या में बढ़ोतरी का सिलसिला जारी है। जॉन्स हॉपकिंस यूनिवर्सिटी के डाटा के अनुसार शुक्रवार सुबह कोरोना पीड़ितों का वैश्विक आंकड़ा 16 करोड़ आठ लाख पच्चीस हजार से अधिक हो गया। इस दिन पहले एक दिन पहले तय था तक यह संख्या सोलह करोड़ तिरसठ हजार से ज़्यादा थी, जबकि कोरोना से मरने वालों की कुल संख्या तैंतीस लाख चालीस हजार से ज़्यादा हो गई है। गुरुवार को यह आंकड़ा तैंतीस लाख छब्बीस हजार से अधिक था। इधर ब्राज़ील में पिछले 24 घंटे में पचहत्तर हजार से अधिक नए पॉजिटिव केस पाए गए हैं। इनमें कुछ मामले एक करोड़ चौवन लाख तीस हजार से अधिक हो गए हैं, जबकि तेईस दो हजार दो हजार तीन सौ से ज़्यादा मरीजों के दम तोड़ने से मरने वालों की संख्या चार लाख तीस हजार से अधिक हो गई है। नेक्स्ट न्यूज़ है कि एशियाई विकास बैंक ने पिछले वर्ष सबसे ज़्यादा कर्ज भारत को दिया है। एशियाई विकास बैंक ने पिछले वर्ष सबसे ज़्यादा कर्ज का करार भारत के साथ किया है। इसमें कोरोना संकट से उबरने के लिए सरकार द्वारा लाई गई परियोजनाओं को दिया गया एक दशमलव आठ अरब डॉलर, करीब बारह हजार नौ सौ साठ करोड़ रुपए की वित्तीय मदद भी शामिल है। पिछले वर्ष एशियन डेवलपमेंट बैंक ने भारत को रिकॉर्ड तीन दशमलव नौ दो अरब डॉलर, करीब अट्ठाईस हजार दो सौ चौबीस करोड़ रुपए के कर्ज का वादा किया था। पिछले वर्ष एशियन डेवलपमेंट बैंक ने भारत में कुल तेरह परियोजनाओं को वित्तीय मदद दी है। एडीबी ने कहा है कि उन्नीस सौ छियासी में उसके परिचालन शुरू करने के बाद से भारत को दिया गया यह सबसे बड़ा कर्ज है। कोरोना संक्रमण से निपटने के लिए मनीला स्थित एडीबी ने भारत को बड़ी मात्रा में कर्ज देने का करार किया। इसके तहत गरीबों और अन्य पीड़ित तबकों को वित्तीय मदद समेत सामाजिक सुरक्षा योजनाओं के लिए दिया गया कर्ज शामिल है। इसके साथ ही बैंकों ने शहरी क्षेत्रों में स्वास्थ्य सुविधाओं के सुधार की दिशा में कदम उठाने के लिए भी सरकार को वित्तीय मदद का अनुमोदन किया है। नेक्स्ट न्यूज़ है, पीएसयू में स्वतंत्र निदेशकों की बड़ी कमी। सूचीबद्ध कंपनियों के निदेशक बोर्ड में पिछले वर्ष स्वतंत्र निदेशकों की संख्या तेजी से घट रही घटी है। इसमें सरकारी कंपनियों की सबसे बड़ी जिम्मेदारी हिस्सेदारी है। एक रिपोर्ट में कहा गया है कि 2018 और 2019 के मुकाबले 2020 के आखिर में सूचीबद्ध कंपनियों में स्वतंत्र निदेशकों की संख्या घट गई है। इंस्टीट्यूट इन्वेस्टर एडवाइजरी सर्विस की एक रिपोर्ट के मुताबिक पिछले वर्ष सरकारी कंपनियों में स्वतंत्र निदेशकों की नियुक्ति में काफ़ी कमी रही है। इसके चलते पिछले वर्ष सूचीबद्ध कंपनियों में स्वतंत्र निदेशकों की संख्या गिर गई है। पिछले वर्ष 31 दिसंबर को निफ्टी 500 की सूची में शामिल 14 फीसदी यानी 70 कंपनियां निदेशक बोर्ड में सदस्यों की निर्धारित संख्या का अनुपालन करने में विफल थीं। इनमें से 55 कंपनियां सरकारी क्षेत्र की थीं। अब आते हैं एडिटोरियल पेज पर और पहला आर्टिकल लिखा है राजनीतिक शास्त्र के प्रोफेसर एवं वरिष्ठ स्तंभकार शंकर शरण द्वारा और आर्टिकल है माकपा की राह पर तृणमूल कांग्रेस।
हालांकि ये आर्टिकल बंगाल चुनाव से है और जिस तरीके से उसके बाद राजनीतिक द्वेष के चलते जो हिंसा हो रही है उसको उस पर फोकस किया गया है। बंगाल की घटनाएं बता रही हैं कि तृणमूल कांग्रेस ने अपने को मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी यानी माकपा के नक्शे में ढाल लिया है। इन राज्यों में माकपा राज्य जनसमर्थन के जनसमर्थन से अधिक हिंसा और गुंडागर्दी से चल रहा था। स्वयं प्रसिद्ध कम्युनिस्ट नेता और वरिष्ठ सांसद भूपेश गुप्त ने कहा कि शुरू से ही माकपा समाज विरोधी तत्वों के साथ मिलकर अपना कब्जा बनाया। गुप्त के शब्दों में पश्चिम बंगाल में तब तक सामान्य स्थिति होने की आशा नहीं है जब तक कि मार्क्सवादी अपने बमों को हुगली में फेंक नहीं देते तथा अपनी बंदूकें और छुरे चलाना छोड़ नहीं देते। माकपा का आतंकवाद खत्म हुए बिना बंगाल में सामान्य स्थिति की वापसी असंभव सी है। आज यही बात तृणमूल कांग्रेस के लिए कही जा सकती है। तृणमूल की भारतीय अखंडता से उदासीनता या घृणा भी कम्युनिस्टों से मिलती जुलती है। जैसे कम्युनिस्टों ने हिंदू धर्म समाज के विरुद्ध इस्लामी अलगाववाद और हिंसा को आश्रय दिया, वैसे ही बल्कि उससे भी अधिक वह तृणमूल में लक्षित हो रहा है। कुछ लोग इसे वोट बैंक की राजनीति कहते हैं, पर यह अधूरी व्याख्या है। मुस्लिम वोटों के लिए तो कांग्रेस, सपा, राजद आदि भी उठापटक करते हैं, किंतु तृणमूल की तरह अपना रंग ढंग ही इस्लामिक नहीं बना लेते। माकपा राज्य के अंतिम दौर में एक कंकाल कांड चर्चित हुआ था, जब पूर्वी और पश्चिमी मिदनापुर जिले में कई जगह जमीन के नीचे थोक भाव में नरकंकाल मिले थे। दरअसल माकपा द्वारा राजनीतिक विद्रोहियों की सामूहिक हत्या की गई थी। उसके बाद माकपा के एक मंत्री और एक सांसद सीधे सीधे आरोपित हुए थे। वह मंत्री और अनेक माकपा नेता कार्यकर्ताओं को गिरफ्तार किया गया था। तब ममता बनर्जी ने कहा था कि ऐसे असंख्य नरकंकाल और कई जगह पर दबे पड़े होंगे। क्या आज तृणमूल के कार्यकर्ता मनमानी हिंसा की वही राजनीति नहीं चला रहे? इससे संदेह होता है कि तृणमूल ने भी माकपा की तकनीक को अपना लिया है। नेक्स्ट है समाज की शक्ति जगाने का समय, और यह आर्टिकल लिखा है समाज शास्त्री डॉक्टर विशेष गुप्ता द्वारा। कोरोना की इस दूसरी लहर के बीच एम्बुलेंस के बार बार बजते सायरन अब डराने लगे हैं। जिन्हें ऐसे सायरन नहीं सुने सुनाई देते या नहीं डराते, उन्हें भी यह भय सता रहा है कि कोरोना के लक्षण आ गए तो अस्पतालों में जगह मिलेगी या नहीं। अब अगर घर में आइसोलेशन में रहें तो पता नहीं ऑक्सीजन मिले या नहीं, कहीं इस ऑक्सीजन के अभाव में मृत्यु का वरण ना हो जाए। यह भय भी सता रहा है कि बाकी परिवार के सदस्य यदि संक्रमित हो गए तो क्या होगा। पड़ोसी, नाते, रिश्तेदार, मित्र, यहाँ तक कि सगे संबंधी तक इस त्रासदी के बीच किनारा करते दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि हर किसी को संक्रमित होने का भय है। कोरोना की इस लहर में इंसानियत कराह रही है, मानवीय संवेदनाएं घायल अवस्था में हैं, नौसांगिक संबंध भी अब कृत्रिम से नजर आ रहे हैं। लगता है कि जैसे कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर में सामाजिक के साथ साथ मानवीय संबंध भी संक्रमित होने लगे हैं। संकट के इस कालखंड में मौत अब संस्कारों का हिस्सा न रहकर गणित के सवालों में उलझ गई है। कोरोना ने लोगों को अकेला ही नहीं किया है, बल्कि अब तो लगता है कि जैसे लोगों के बीच संबंधों के अर्थविहीन होने की स्थिति बन रही है। सच है कि समूची वैश्विक धरती को अपना कुटुंब मानने वाले देश में एक वायरस का संक्रमण समूचे परिवार पर भारी पड़ रहा है। हमारे परिवार की संयुक्तता को यह महामारी इतनी तेजी से अकेला कर रही, कर देगी, इस तथ्य को लेकर समाज, मनोविज्ञान, यहाँ तक कि सब कोई अचंभित है। इसी को देखते हुए हमने अपनी निजी शर्तों पर एकल जिंदगी जीना शुरू कर दिया है। उसका परिणाम यह हुआ कि व्यक्ति परिवार के वृहद संकुलन से निकलकर हाशिए पर आ गए हैं। वह भूल गए हैं कि समाज हमारी जरूरत भी है। वह भूलता चला गया कि कभी ऐसी बीमारी आने पर उसे अपने स्वजनों की भी सख्त जरूरत पड़ेगी। अमेरिकी समाजशास्त्री अमिताई एजियोनी के अनुसार समुदायों में आज भी नैतिक रूप से साझी भलाई को बढ़ाने की ताकत है। इस मत के अनुसार इस समय राष्ट्रीय समुदाय को सारे वादे से विरत रहने की जरूरत है। इसके लिए हम सभी को जिजीविषा और साहस के साथ अपनी पूरी सामाजिक ताकत लेकर सरकार के साथ उठ खड़े होने की आवश्यकता है। यह भाव सभी में उभरना चाहिए कि हम इस मुश्किल महामारी से लड़ेंगे और जीतेंगे। यही भाव हमें संकट से उबरने की ताकत देता है। वास्तव में ऐसी भावना से ही हम इस संकटग्रस्त की जैविक ताकत को अपने देश की सामूहिक ताकत से हराने में कामयाब होंगे। नेक्स्ट आर्टिकल है जागरूकता बढ़ाना जरूरी। देखिए जो पिछला आर्टिकल था वो इसी से रिलेटेड था, तो इसे डिस्कस नहीं करेंगे। तो ये आज का यानी 15 मई 2021 का Dainik Jagran का राष्ट्रीय संस्करण था। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।